संजू फिल्म में रिनबीर कपूर तारिफ पा रहा है, परेश रावल तारिफ पा रहा है, लेकिन एक और ऐसा करेक्टर जो जबर्दस तारिफे ले रहा है, वो है विकी कॉशल कमलेश का किरदार किया है संजू के बेस्ट फ्रेंड का किरदार किया है इन्होंने और अपने एक्टिंग से सब का दिल जीत लिया है पहले भी बहुत सारी फिल्मों में इन्होंने तारिफे बटोरी लेकिन संजू इनके लिए एक बड़ी फिल्म थी और अब इन्हें एक बड़ी लेवल पर सक्सेस प्राप्त हुई है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस लड़के नहीं आने की विकी कौशल ने अभी तक संजू देखी ही नहीं जी हाँ, खुद विकी कौशल ने माना है कि उन्होंने अब तक संजू फिल्म देखी नहीं पर उसके पीछे का रिजन भी जान लीजी नमस्कार में हूँ अभी शेक, स्वागत है अब सभी का हमारे इस चैनल पर एक्टर विकी कौशल फिल्म इंडॉस्ट्री का उफरता हुआ सितारा है, फिल्म संजू उनके करियर की सबसे सफल फिल्मों में से एक है मूवी में उनके काम की जम कर तारीफ हुई है लेकिन इस successful film के successful actor ने अभि तक ये film देखी ही नहीं film के सफलता से विक्की खुश है एक interview में उनोंने खुलासा किया कि अब तक ये movie नहीं देख पाया है दरसल वो कहते हैं कि मैंने film नहीं देखी मैं इस वक्त सर्विया में हूँ और यहां कोई बॉलिवी फिल्म रिलीज नहीं होती है इसलिए मैं मूवी देख नहीं पाया हूँ बता दे कि विकी सर्विया में अपनी अपकमिंग फिल्म उरी की शूटिंग में बिजी है यह मूवी भारत द्वारा पाकिस्तान के खिलाफ किये गए सर्जिकल स्ट्राइक पर बीस्ट है इसी वज़ा से वो वहां पर भी जी है विकी संजू से पहले राजी में नज़र आये थे उन्होंने फिल्म मसान से बॉलिवोड में डेब्यू किया था हर रोल में खुद को साबित करने के बाद विकी अब इंडोस्ट्री में एक बड़ा नाम बनते चा रहे हैं लेकिन अब ये भी देखना होगा कि विकी जब इतनी तारीफ है पार रहे हैं तो अपनी खुद की फिल्म संजू ये कब देखते हैं फिलाल आपको बता दे कि संजू ने चार दिनों में तकरीबन 150 करोड के आसपस की कमाई कर ली है फिल्म ने अपने रुलीस के चौते दिन 27-30 करोड की कमाई की है जो की एक जबरदस कमाई है इस वीडियो में इतना ही